गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम क्लास एट्थ का चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले हम आपको दो चैप्टर बता चुके हैं। तो उसमें जो चैप्टर नंबर सेकंड में आपको क्वेश्चन आंसर उसमें से छांट कर लिखना है चैप्टर नंबर टू से, और स्कूल में आकर के सही से उसका नोट्स बना के एक बार चेक कराना है, फिर आप उसको फेयर कर सकते हैं। स्कूल में आप उसको चेक कराइए आके। अब ये नेक्स्ट हमारा जो थर्ड चैप्टर है, ये है पेड़ पौधे और हम। ये एक संकलित एक लेख है। इसमें हम देखते हैं प्रकृति का मनुष्य से सीधा संबंध रहा है। जो नेचर है उसका ह्यूमन से डायरेक्ट संबंध रहा है। सभ्यता के आदिकाल से मनुष्य पूरी तरह प्रकृति पर निर्भर रहा है। सभ्यता के आदिकाल से, जो सभ्यता जब से स्टार्ट हुई है उसके पहले से मनुष्य है जो पूरी तरह नेचर पर डिपेंडेंट रहा है। हमारे पूर्वजों ने पेड़ पौधों को अपने जीवन का अनिवार्य अंश माना है और उनकी उपयोगिता को पहचाना है। यही कारण है कि उन्होंने प्रकृति से नाता जोड़ा और चिरकाल तक प्रकृति से तालमेल बनाए रखा है। हमारे जो पूर्वज हैं उन्होंने पेड़ पौधों के को अपना जीवन का अनिवार्य अंश, बहुत ही महत्वपूर्ण भाग माना है और उसकी उपयोगिता, जो उसकी उपयोगिता है हमारे जीवन में, उसको पहचाना है। यही कारण है कि उन्होंने प्रकृति से नाता जोड़ा। उन, क्योंकि आप देखते हैं नेचर से हमारा कितना संबंध है। नेचर से ही हम अपनी साग सब्जियाँ प्राप्त करते हैं। नेचर से ही, जो नेचर की ही then है कि हम जानवरों के लिए नेचर से चारा प्राप्त करते हैं। जो नेचुरल चीज़ें हैं जैसे कि नदी है, उससे हम ये ताप, ये विद्युत भी बनाते हैं। तो कई इस प्रकार से हम ये नहीं कह सकते कि हमारा जीवन अकेले चल सकता है, हमें नेचर के साथ संबंध बना के ही आगे बढ़ सकते हैं। और उन्होंने चिरकाल से प्रकृति से तालमेल बनाए रखा है और आज तक तालमेल भी बना हुआ है, लेकिन अब तालमेल में कहीं कहीं पे बहुत ज़्यादा गिरावट आने लगी है। नेक्स्ट पैराग्राफ क्या है हमारा? हरे भरे जंगल चहचहाते पक्षी आज कल्पना का विषय बन गए हैं। भूकंप, बाढ़ आदि प्रकृति की ओर से मनुष्य को को दी गई चेतावनी है, परंतु सब कुछ जानते हुए भी आज इस मानव ने इसे अनदेखा कर रहा है। वास्तविकता यह है कि बढ़ती आबादी और आधुनिक जीवन को विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जंगलों को बड़ी बेरहमी से काटा गया है। ऐसा करने से मौसम चक्र बदल गया है, परिणाम स्वरूप कहीं सूखा और कहीं बाढ़ देखने को मिलने लगी है। मनुष्य आज पेड़ पौधों से नाता तोड़ने के दुष्परिणाम झेल रहा है। आपने देखा है कि आजकल क्या है, हम अच्छा फर्नीचर बना रहे हैं, इसके लिए पेड़ को काट देते हैं। हमें कोई भी कहीं पे बस्ती बसानी होती है, हम पेड़ों को काटते हैं। तो इससे क्या है कि हम जो एक नेचुरल वे में चीज़ें चल रही थी उसमें हमने हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया है। इसी का परिणाम है कि आज आप देखते हैं वायु प्रदूषित हो रही है, और आप देखते हैं कि आजकल बाढ़ भी तेज़ी से आती है, बेमौसम बारिश भी होने लगती है। जब बारिश की ज़रूरत हो तो बारिश नहीं होती है। आपसे अभी आप न्यूज़ टीवी देखते हैं, न्यूज़ पेपर पढ़ते हैं, तो आप हमको ये बताइए, अभी हाल ही में दो तीन स्टेट बाढ़ से काफ़ी प्रभावित रहे हैं, उनके आप हमको नेम सेंड कीजिए, वो कौन कौन से स्टेट थे और हैं भी अभी भी। हमारे मित्रों की तरह जो समय समय पर हमारे दुर्गुणों को दूर करते हैं, पेड़ पौधे पेड़ पौधे भी वातावरण को साफ करते रहते हैं। बढ़ती जनसंख्या ने तरह तरह का प्रदूषण फैलाया है, विभिन्न कारणों से जंगलों का सफाया किया है। अब स्थिति यह है कि ना तो सांस लेने के लिए हमें शुद्ध हवा है, ना पीने के लिए स्वच्छ जल है। संसार भर में तरह तरह के रोग फैल रहे हैं। प्रदूषण से होने वाले इस विनाश का एकमात्र कारण यह है कि मानव ने प्रकृति के प्रति अपने कर्तव्यों से मुँह मोड़ लिया है। प्रकृति के बिना मानव जीवन संभव नहीं है। पेड़ पौधे हमारे जीवन का आधार हैं। भारतीय संस्कृति में इस तथ्य को बड़ी गहराई से समझा गया है। हमारे पौराणिक ग्रंथों में प्रकृति के विभिन्न तत्वों की पूजा का वर्णन मिलता है। हमारे देश में तुलसी, पीपल, बरगद आदि की आराधना आज तक की जाती है। वृक्ष प्रकृति सॉरी वृक्ष प्रकृति की सुंदर और अमूल्य भेंट है। इसके प्रति आदर का भाव रखने का मूल कारण यही था कि अति प्राचीन काल में भारतीय ऋषि मुनियों ने इस तथ्य को जान लिया था कि वृक्षों के अभाव में मानव के अस्तित्व की कल्पना तक नहीं की जा सकती है। यही कारण है कि घर के आँगन में ही तुलसी, नीम आदि लगाए जाते थे। देवालयों में बरगद, पीपल, बेल, आम आदि के वृक्ष लगाए जाते थे। प्रत्येक प्रकार के धार्मिक अनुष्ठानों में आम, अशोक, केले आदि के पत्तों का उपयोग किया जाता था। धर्म से वृक्षों का संबंध जोड़ने के पीछे वृक्षों को सुरक्षित रखना ही प्रमुख उद्देश्य रहा है। इसमें एक वृक्ष आया है अशोक, इसको कहते हैं ग्रीन मफलर, क्योंकि ये जहाँ पे भी लाइन से लगाए जाते हैं तो वहाँ पे जो शोरगुल ज़्यादा होता है उसको रोकने में यह वृक्ष बहुत ही उपयोगी है। जैसे पीपल है, पीपल की एक खास विशेषता है कि यह सुबह ये रात में भी ऑक्सीजन देता है। तो हर वृक्ष की अपनी उपयोगिता के आधार पर उसका पहले से ही महत्वपूर्ण स्थान हमारी सभ्यता में रहा है।